Hello Friends, Welcome to our YouTube Channel CyberValue दोस्तों आज की इस वीडियो में आप सिखेंगे MS Powerpoint के बारे में MS Powerpoint के ये हमारा 4th वीडियो है इसके पिछले वीडियो में मैंने MS Powerpoint पे उस्योन एले सारे shortcut keys MS Powerpoint को किस तरह से open कर सकते हैं MS Powerpoint का introduction का वीडियो अपलोड कर गया है आज की इस वीडियो में हम सिखेंगे MS Powerpoint के होम टैप के बारे में होम टैप में आज हम तीन ब्लॉग को सिखेंगे क्लिपट ब्लॉग, स्लाइड ब्लॉग और फॉंड ब्लॉग तो शिदिए पिना समय का इस्टार्ट करते हैं आज का वीडियो से पहले अपने वाई का नाम जा देजिए मेरा नाम है पावन और आप देख रहे हैं साइबर वर्ट यूटुब चार्ट चार्ट चलिए अपने PC स्क्रीड पर चलिए सबसे पहले हम अपने से प्लिकेशन पर दबल प्रेस और धाको क्लिए से अपको पता दू किसी भी अप्रिकेशन में कि सारे भावशन के लिखेंगे प्लोग है कॉट कॉपिपेश्ट आपट पेश्ट कभी कर सकते हैं जब आप अपने application में कुछ work करेंगे, तो सबसे पहले हम सिखेंगे slide block के बारे में, slide में आपको 4 options दिख रहे है, new slide layout, reset, delete, बारी-बारी से हम इन सारे options के बारे में सिखेंगे, सबसे पहले, PowerPoint को open करने बाद, आपका कुछ इस तरह से interface सो करेगा, PowerPoint में कितने tabs and panel, किसे slide प्रूलर, status बार कियाते हैं, इन सारे topic में एक video upload कर दिया है, जो PowerPoint introduction की नेम से है, PowerPoint application open करने बाद, by default टूप से ये PowerPoint का एक slide आपको सो करेगा, इस slide में आपको 2 text box दिख रहे हैं, आप इन नया slide ले, तो उसके लिए आपको सिल्पी नियू slide के drop down button प्रूटर प्लिक करना है, आपके सामने यहाँ पर इतने सारे slides के option प्लिक करेंगे, आप जिस भी slide को लेना स्याते हैं, तो आप आसाने से उसकर फ्लिक कर ले सकते हैं, जैसा कि हमारा सबसे फाला ये slide जो by default में कुछ text को type कर दिया है, आप देख सकते हैं हमारा ये बाहर अगर हम mouse के कर से लिंक कर रहा है, तो ये हमारा फ्लिक में हो रहा है, हमारा next option है layout, इस option के help से आप अपने slide में लिखे का text को बीना edit किये, अगर आप अपने slide को change करना चाहते हैं, जैसे कि मेरा यहाँ पर first slide title slide है, second slide to content slide है, और third slide blank slide है, जैसा कि मेरा यहाँ पर तीनो slide रखा है, और हम चाहते हैं, जो हमारा ये first slide में जो type type की होगा है, वो same second slide में type हो जाए, यानि कि हमारे जो first slide है, वो second slide में change हो जाए, तो आप असाने सी इसके layout को change करते हैं, इसके लिए आपको simply layout के right side में एक button show कर है, उसके आपको click करना है, जैसा कि मैं आपर title and content वाले slide को select करता हूँ, और आप देख सकते हैं, हमारा ये title computer shortcut, और हमारा ये content by cyber world, इसमें fill हो गया है, अगर आप पर चाहते हैं, कि इस layout को change कर तो उसे layout को convert कर दे, तो आप यहाँ से आसाने सी करते हैं, उसके निए आपको simply slide को select करना है, जैसा कि यहाँ पर मैंने आपको first slide को change किया हूँ, second slide को change करते हैं, इसके लिए layout पर click करना है, और आपको comparison या नि जिसमी slide में आपको convert कर रखाते हैं, इस तरह से आप देख सकते हैं, हमारा ये slide का layout change हो गया है, फिर से हम इसे change करते हैं, इस तरह से आप देख सकते हैं, हमारा ये layout change हो गया है, इस तरह से आपने सिखा, slide में new slide कैसे ने, और slider layout कैसे change करें, अब हमारा next option है, reset, इस option के help से आप अपने slide में किये गये text formatting या editing को reset करते हैं, इसके लिए सबसे पहले हमें एक new slide ले ले लेते हैं, और उसमें कुछ editing कर लेते हैं, मैंने आपक to content ले ले लिया, इसमें मैं आपको कुछ type कर देता हूँ, और उसके वाद आपको दिखा देता हूँ, किस तरह से editing करते हैं, मैंने आपको कुछ text को type कर दिया, और इसमें मैं कुछ editing कर लेता हूँ, सबसे पहले हमें आपको एक picture को insert कर लेता है, मैंने आपको एक picture को insert कर ले इसके लिए आपको simply एक पूरे slide को select करना है और उसके बाद reset को click करना है इस तरह से आप देख सकते है हमारा जितना भी text formatting था वो सारा एक बार में reset हो गया यानी clear हो गया इस option की help से आप basically text में किये गया editing को एक बार में reset कर सकते हैं अब हमारा next option है delete इस option की help से आप किसी भी slide को आसानी से delete कर सकते हैं सबसे पहले हम slide को create कर लेते हैं तो मैंने आपने एक blank slide और ऐसे ही काफी सारे slide को दे लिया इस तरह से हमारे पास ये 5 slide हो गया है और अगर आप चाहते हैं कि इस slide को delete करना तो आप simply अपने mouse से इस slide को select कर और keyword में delete button से आप delete कर सकते हैं या तो आप अगर आप कहा से option प्रोड़ीट करना तो आप simply delete slide को किसी भी slide को आसानी से delete कर सकते हैं और अगर आप फिर से नया slide देना चाहते हैं तो इस slide को प्लिक कर आप को इस slide कर सकते हैं इस तरह से आपने सिखा slide block के सारे option and commands के बारे तो अगर आपको यह video अच्छा लगे तो इस studio को like, comment और share और वसे करें अब हम आगे सिखने हैं font block के बारे इस block में आपको font से related सारे option and commands दिये गये तो बारी बारी से हम इन सारे options के बारे में font से related कोई भी पर करने के लिए सबसे पहले हमें कुछ messages को type करना परेगा तो मैंने आपके एक तू content वाले slide को select कर लिया और कुछ messages को type कर लिया तो सबसे पहले हम देखेंगे आपका यहाँ पर सबसे फाला ओप्सन है font के help से आप आपके सामने काफ़ी सारे fonts लिखाई देगे जिससे आप अपने लिखे का text को काफ़ी attractive और सुन्दर बना सकते हैं इसके लिए आपको simply text को select करना है और इसे क्लिक कर देना है इसके बाद अपने keyword के down arrow key से जिस तरह से आप यहाँ पर आप जिस भी font को select कीजिएगा आपके सामने कुछ बड़ा सा टेक्ट लो करें जैसा कि आप देख सकते हैं हमारा यहाँ पर उसी तरह टेक्ट लो करना है तो मैं यहाँ पर एक select कर लेता हूं उसकी बाद यह हमारा option है font size इस option की help से आप अपने font के size को engage और difference कर सकते हैं जैसा कि आप लेक्ट से आई है एक तो 96 अगर आप इसे भी ज्यादा आपने font size को बढ़ाना या घटाना चाहते हैं तो आप simply आहाँ पर type कर इसे जैसा कि मैंने आपने type कर दिया और उसकी बाद आपने slide पर mouse का left की press कर दि अगर आप इसे जिल से घटाना चाहते हैं तो यही same option हमें या पर दिखेगा increase font size और decrease font size के लिए आपको simply text को slip करना है और decrease font size करना है इस तरह से आपने किसे हमारे font size decrease हो रहा है और उसी तरह से आपकी से आहां से increase भी कर सकता है कि बाद हमारा नीचे option जो है यह हमारा bold इस option क help से आप अपने लीखे का text को bold कर सकते हैं bold यानि अपने लीखे के text के later को आप थोड़ा सा bold कर सकते हैं इसके लिए आपको simply text करना है और bold पर click करने आए तरह से आप देख सकते हैं हमारा यह चेंजिंग हो चुका है फिर से अगर आप इसे unbold करना चाहते हैं तो आप फिर से option के help से आप अपने लिखे के text के नीचे underline लगा सकते हैं जैसी आप इस पर click करते हैं तो आप देख सकते हैं हमारा यह text के इसे underline चोग करना है आप इस टेक्ट के इसे भी underline कर सकते हैं इन सारे option के help से आप काफी सारे अपने text में editing कर सकते हैं हमारा fourth option है strike throw इस option के help से आप अपने लिखे के text के बीच ओ बीच एक line draw हो गया है इसके बाद हमारा यह option as shadow यह option आपको केवल powerpoint में ही दिखेगा यह option ms excel और ms word में नहीं दिया गया है इस option के help से आप अपने text के background में shadow लगा सकते हैं जैसे कि आप जूम करके आपको मैं दिखा देता हूँ जैसे आप इस पर click करते हैं तो आपके सामने खोरा सा आप देख सकते हैं हमारा यह text के नीचे shadow आ जाएगा इस तरह से आपने सीखा bold italic underline type through और shadow option के बारे में हमारा next option है character species जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा यह word लिखा हुआ है अगर आप चाहते हैं इसके सारे character c y b या सारे later की भीच में इस पेसी कम यह ज्यादा हो तो आप इससे आसानी से कर सकते हैं इसमें हमारा सबसे पहला option है very type इस option की help से आप अपने लिखे गए text को काफी पास में ला सकते हैं इसके बाद हमारा type और इसके बाद normal and tense के इसमें आपका यह text जैसी आप type किसेगा तो आपका यह normal text इसी तरह सो करेगा अगर आप चाहते हैं इस थोड़ा और दूर दूर हमारा text है तो आप यहां से आसानी से चेंज कर सकते हैं इस तरह से आपने सिखा character spacing option के बारे में हमारा next option है change kit इस option के help से आप अपने लिखे का text के case को change कर सकते हैं सबसे पहले हमें यह text को select करना है और उसके बार जैसे ही आप change case वाले drop down button प्लिक करते हैं आपके सामने आपर पाच options करेंगे सबसे पहला हमारा है sentence case sentence case में हमारा सबसे first letter capital और बाकि सारे letter ही small होते हैं उसी तरह जैसे ही आप lower case case करते हैं तो आपके सामने सारे text lower case याई small letter सो करेंगे ठीक इसके अपर case यानि सारे letter capital सो करेंगे और हमारा fourth option है capitalize each word यानि हर word का पहला letter आपको capital सो करेंगे और खीक टोगल case यानि हर word के first letter आपको small और बाकि सारे letter capital सो करेंगे तो macrocuptr पर हम sentence case का यूज करते हैं तो हम अबने text का sentence case के तुछिरे कर लैते हैं इस तरह से आपने सीखा sentence case के बारे में अब हमारे font shop में दो options वो प्र पाकर रहे हैं जिसमें हमारा एक है font color और और दूसरा है clear all formaterं तो सभसे पहले हम font color के बारे में जाने है font color यानि font के के पारे में जैसे कि हमारे यह फंट कलर ब्लैक क्लर राइब चाहते हैं हमारे चाहते हैं कि हमारे करना है और आप में आसानी से किसी भी क्राल य्किश फॉर्मक को चेंज कर erhalten है नत्जिस्ट करें मारा सबसे लास्ट ओप्सण है किलियर रॉ फॉर्मेटिंग जैसे कि आप क्लाइग वाले ब्लॉक मेंải र क् buffer से अपने लाइड में किये गए कि Cole किसी भी तरह के format को आप एक बार में clear कर चुते हैं इसके लिए आपको सिंफले स्मेक करना और किलियर और फॉल्मेटिंग पर क्लिक करना है इस तरह से आप देख सकते हैं हमारा ये जैसा text मेंने type किया था ठीट उसी तरह हमारा ये text वापस से आ गया इसी तरह मैंने आपके लिए जैसे से आपको यह वीडियो काफी पसंद आया होगा तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो अब भी लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें डिवूट के नहीं है। कर देंगे हैं और आप उसे कही और जीखना चाहते हैं तो आप पेस्ट पर लेता हूं और उसके बाद करता हूं उसके आप देख से हमारे यह जो वर्ड लिखावा था वर्ड उसे मैंने यहां से कट कर दिया वह वर्ड आप डिलीट नहीं हुआ अगर आप चाहते हैं उस वर्ड को किसी और जगा पेस्ट करना तो आप आसानी देख कर सकते हैं इसके लिए आपको जहां भी आप उससे कट किए गए टेक्स को पेस्ट करना चाहते हैं तो आप वहां पर अपने मौस का राइट जीए वहां पर आप अपने मौस से करसर को ले तोप्सिन का यूज़ करने अब हमारा नेक्स्ट ओप्सन ने कॉपि अगर आप चाहते हैं जो हमारा वट लिखा हुआ है यह यहां भी रहे और आप जिस जगा इसे दूसरे जगा प्रेस्ट करना चाहते हैं यहां ले जाना चाहिए वहां भी रहे तो इसके लिए आपको सिं कर्सर को आप लाईए और उसके आप प्लिक कर दो इस तरह से आप ने सिखा कट कॉपी पेस्ट ऑप्सन का यूज़ करना इस ऑप से आप टेक्स्ट में किसी तरह के एडिटिंग को आप कॉपी कर किसी अदर टेक्स को उसे पेस्ट कर लिए है एग्जामपल को तौर पर मैं के गना आपके पिख्रेय उस फनके कॉपी कर लिया है तो सबसे पहले हमें आपने को स्लेक्ट कर लें ऐसे के कुछ फौर्मे और दर बी मृप्ली और दिश्रे couch कर लिया है और अगर आप चाहते हैं कि से में जो unit कर लिए और हैं उसके इसाद़ पर दॉसे इसाद्र हमारा जैसे आप format printer पर click करते हैं हमारा mouse का कर साथ ब्रस में change हो जाएगा आप उसे बाद सीज़ली इसे जिसमें text को edit करना चाहते हैं आप यहां से उस पर paste करते हैं और आप देख सकते हैं हमारा ये सारा formatting किया हो गया आने से paste हो गया अगर आपको यह वीडियो पसंद आप इस वीडियो को लाइक करें और चानल को सब्सक्राइब करना ना पर तो मिलते हैं अगले वीडियो में थाइक्यू फोर वाचिंग इस वीडियो